दोस्तों केवल पंद्रह सेकंड का समय लूँगा। ये जो टॉपिक है ना, आज तक जितने भी HSSC के एग्जाम हुए हैं या फिर आने वाले समय में HSSC की कोई भी कितनी भी बड़ी भर्ती है, इस टॉपिक से हर शिफ्ट में हर एग्जाम में दो से तीन प्रश्न आते हैं भाई, क्योंकि बीस प्रश्न हैं और ये जो बीस प्रश्न है ना बार बार एग्जाम में टपकते हैं भाई, ठीक है। और हर शिफ्ट में आपको कम से कम दो या तीन प्रश्न मिलेंगे और ये अच्छे लेवल के प्रश्न है भाई, एक जैसे प्रश्न है और ये आप बार बार इनकी तैयारी करते हैं फिर भी आपके एक गलत होते हैं। अब ऐसा नहीं होगा, ये सारे जो प्रश्न हमने एक साथ मतलब कि इकट्ठे किए हैं आपके लिए हम लेकर आए हैं। और जिस भाई को इसकी पीडीएफ चाहिए वो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। हमारी जितनी भी क्लास होती है हम वहीं पर सारी पीडीएफ शेयर करते हैं भाई, ठीक है। तो इस सेशन की हम शुरुआत करते हैं और बहुत ही कम समय में इस सेशन को हम कंप्लीट करेंगे। तो मेरा विश्वास करना भाई, अच्छा डाटा है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है भाई, क्लास छोड़कर ना जाएं और आपका यहाँ से आपको ये भी पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। तो पहला प्रश्न है, इसका जो राइट आंसर है बिल्कुल, बंगाल में कर का स्थायी बंदोबस्त प्रणाली किसने लागू की? तो सी बिल्कुल सही आंसर रहेगा भाई, ठीक है ना। कुछ साथी कहते हैं सर हमें स्क्रीनशॉट लेना, तो आप आराम से ले सकते हैं भाई, सब कुछ मैं आपके सामने टिक भी लगा दूंगा जब ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर है बिल्कुल जो राइट आंसर है चार्ल्स ग्रांट को कहते हैं, तो डी बिल्कुल सही आंसर रहेगा भाई। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का सूत्रपात किसे कहते हैं भाई? भारत में अंग्रेजी शिक्षा का सूत्रपात किसे कहते हैं भाई? तो इसका जो सही आंसर रहेगा लॉर्ड मैकाले को कहते हैं भाई। किसे कहते हैं? लॉर्ड मैकाले को कहते हैं, क्योंकि एक जैसे प्रश्न है भाई सारे के सारे, ठीक है ना। और स्कोर चेक कर लेना भाई आपके कितने प्रश्न ठीक हैं कितने आपके गलत हैं, और लास्ट में आप हमें कॉमेंट कर देना भाई, ठीक है ना। अर्थशास्त्र का नोबेल पहली बार किस वर्ष दिया गया भाई? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, तो ये कब दिया गया? उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया भाई। कब दिया गया है? उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया है। प्रश्न नंबर पाँच आपके सामने है, भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा कब की गई? भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा कब की गई? देखो इसका जो सही आंसर रहेगा, जो राइट आंसर रहेगा, बिल्कुल मैं कह सकता हूँ यहाँ से बार बार प्रश्न आते हैं तो भाई ध्यान रखना इस बात का, तो सही आंसर रहेगा उन्नीस सौ अड़सठ। तो डी बिल्कुल सही आंसर है भाई, डी बिल्कुल राइट आंसर है भाई, ठीक है। सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया था भाई? सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया? तो इसका आंसर दे भाई जल्दी से, सती प्रथा पर प्रतिबंध भाई किसने लगाया? तो इसका जो सही आंसर रहेगा विलियम बेंटिंक ने लगाया भाई। किसने लगाया है? विलियम बेंटिंक ने लगाया है। ए बिल्कुल राइट आंसर है भाई। बिल्कुल बहुत ही जल्दी कंप्लीट करूंगा भाई, ताकि समय की बचत हो, आपका समय खराब बिल्कुल ना हो। डेली आपको एक दो क्लास ऐसे ही मिलेगी, लाइव सेशन की क्लास आपकी अलग से होगी। बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना किसने की भाई? बंगाल में द्वैत शासन शासन की स्थापना भाई किसने की? तो इसका जो सही आंसर रहेगा भाई रॉबर्ट क्लाइव ने की है भाई। किसने की है? रॉबर्ट क्लाइव ने इसकी स्थापना की है भाई। इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, ठीक है ना। प्रश्न नंबर आठ का आंसर दें। और कुछ साथी सोच रहे हैं हमारे तो प्रश्न गलत होने, तो भाई बिल्कुल ना सोचें, मतलब कि हाई लेवल का टॉपिक है, एक दो बार अच्छे से पढ़ लें फिर आप समझ लेना आपके दो से तीन नंबर पक्के हैं भाई लगभग। शिक्षा में सुधार के लिए हंटर आयोग की स्थापना किसके शासनकाल में की गई भाई? शिक्षा में सुधार के लिए हंटर आयोग की स्थापना भाई किसके शासनकाल में की गई? तो इसका जो सही आंसर रहेगा भाई लॉर्ड रिपिन के शासनकाल में हुई है भाई। किसके में हुई है? लॉर्ड रिपिन के शासनकाल में हुई है। तो सारे प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई। प्रश्न नंबर नौ का आंसर दें, प्रश्न नंबर नौ का आंसर दे भाई। इसका जो सही आंसर रहेगा लॉर्ड कैनिंग। तो भाई कोलकाता, मद्रास, मुंबई में उच्च न्यायालय की स्थापना किसके शासनकाल में हुई है भाई? लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में हुई है भाई। इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, ध्यान रखना सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न नंबर बीस का आंसर दें। कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई भाई? जल्दी से बताएं, कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा करवाई गई? तो इसका जो सही आंसर रहेगा भाई लॉर्ड वेलजली के शासनकाल में हुई है भाई, ठीक है ना, इसके शासनकाल में हुई है, तो ध्यान रखना भाई, इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई। चलो बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था भाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था भाई? जल्दी से बताएं। इसका जो सही आंसर रहेगा वॉरेन हेस्टिंग। जी हाँ, बी बिल्कुल सही आंसर है भाई, वॉरेन हेस्टिंग इसका बिल्कुल राइट आंसर है भाई, ठीक है ना। प्रश्न नंबर बारह बिल्कुल आसान प्रश्न है, हर कोई इसका आंसर दे सकता है, लेकिन बार बार रिपीट होता भाई एग्जाम में। तो उन्नीस सौ तेरह बिल्कुल सही आंसर है, तो भाई उन्नीस सौ तेरह बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। चलो भाई इसका आंसर दें। प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में पहली बार पारित हुआ भाई? ठीक है ना, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में पहली बार पारित हुआ? और आपके लिए एक ऑफर है भाई, ठीक है ना, बार बार मैं ये घोषणा नहीं करूंगा, आपकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड आई है कल से ही एग्जाम, क्योंकि आपका होने वाला है हरियाणा पुलिस का बहुत सारे एग्जाम होंगे, तो डेट डिक्लेयर कर दी गई है। तो आप बार बार मैसेज कर रहे थे भाई सर हमें एक हज़ार हाई लेवल के हरियाणा जीके के प्रश्न चाहिए, तो भाई मैं आज ऑफर में दे रहा हूँ, इससे नीचे आपको कभी नहीं मिलेंगे। ऑफर केवल आज इवनिंग तक के लिए है। तो भाई केवल ये आपको ना कितने में मिल जाएंगे भाई, उनचास रुपये में मिल जाएंगे, मात्र उनचास रुपये फीस में पहली बार कर रहा हूँ भाई, केवल आज के लिए ऑफर है भाई। जो भाई आज लेगा उससे बेनिफिट होगा। और बारह प्लस बुक और विकीपीडिया नेट का प्रयोग करके हमने ये जो डाटा है वो सबमिट किया यानी इकट्ठा किया है। और कुछ डाटा ऐसा है जहाँ से HSSC बार बार पूछता है और वो आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेगा, आप इसका फायदा उठा सकते हैं। और जिस भाई को ये प्रश्न लेने हैं वो हमें इस नंबर पर मैसेज कर दे भाई, नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस पर, यहाँ से आपको ये मिल जाएंगे भाई, ठीक है ना। आज के लिए ऑफर है केवल नवासी तीस इकतीस बयासी छब्बीस पर मैसेज कर दे भाई, यहाँ से आपको ये मिल जाएंगे। तो तेरह का जो सही आंसर रहेगा, प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में भाई पहली बार पारित हुआ, तो इसका जो सही आंसर रहेगा डी बिल्कुल सही है, लॉर्ड रिपिन इसका आंसर रहेगा भाई, ठीक है ना, लॉर्ड रिपिन बिल्कुल डी इसका सही आंसर है। भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन थे भाई? भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन थे भाई? इसका जो सही आंसर है बिल्कुल जो राइट आंसर रहेगा लॉर्ड रिप-, भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन थे भाई? एक बार चेकआउट कर लेता हूँ थोड़ा सा।
इसका जो सही आंसर है लॉर्ड लिटिन है भाई, रिपन नहीं है, लॉर्ड लिटिन रहेगा भाई, ठीक है ना। तो भाई इसका जो सही आंसर रहेगा लॉर्ड लिटिन रहेगा भाई, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई। भारत में स्थानीय शासन का जनक कौन था भाई? तो पच्चीस, सॉरी एक मिनट, तो भाई लॉर्ड रिपिन है भाई, इसका आंसर क्या रहेगा? लॉर्ड रिपिन है भाई इसका भी, ठीक है ना, लॉर्ड रिपिन है भाई, ठीक है ना। इसके लिए हम आपसे माफी चाहते हैं, तो डी बिल्कुल सही आंसर है भाई इसका भी। चलो भाई प्रश्न नंबर पंद्रह का आंसर दें। बंगाल विभाजन किसके काल में हुआ भाई? बंगाल विभाजन किसके काल में हुआ भाई? जल्दी से बताएं, बंगाल विभाजन किसके काल में हुआ? तो इसका जो सही आंसर रहेगा लॉर्ड कर्जन के समय में हुआ भाई। किसके समय में हुआ है? लॉर्ड कर्जन के समय में हुआ है। ए बिल्कुल सही आंसर है भाई, ए बिल्कुल राइट आंसर है भाई, ठीक है ना। चलो भाई अगला प्रश्न है, बंगाल विभाजन किसके काल में रद्द हुआ भाई? ठीक है ना, किसके काल में रद्द हुआ? तो इसमें मिस्टेक हुई है तो ये रद्द है भाई, ठीक है ना, किसके शासनकाल में रद्द हुआ भाई, ठीक है ना। तो ये प्रश्न दूसरा है, तो इसका जो सही आंसर रहेगा, ये बंगाल विभाजन किसके कार्यकाल में रद्द हुआ है? तो इसका जो राइट आंसर है बिल्कुल आपके सामने है, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय जी, बिल्कुल बी बिल्कुल सही आंसर है भाई, ठीक है ना। तो बी बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर सत्रह का आंसर दें, भारत में सहायक संधि की शुरुआत पहली बार किस अंग्रेजी गवर्नर जनरल के द्वारा किया गया भाई? ठीक है ना, सहायक संधि की शुरुआत किसने की है भाई? जल्दी से बताएं इसका आंसर। तो इसका जो सही आंसर रहेगा, भारत में सहायक संधि की शुरुआत पहली बार किसके समय में हुई है? तो बिल्कुल मैं कह सकता हूं भाई लॉर्ड वेलजेली, यानी कि सी बिल्कुल सही आंसर है भाई, ठीक है, सी बिल्कुल राइट आंसर है। प्रश्न नंबर अठारह देखते हैं, लॉर्ड मैकाले ने अंग्रेजी की शिक्षा पद्धति कब लागू की भाई? लॉर्ड मैकाले ने अंग्रेजी की शिक्षा पद्धति कब लागू की? 1835 में की है भाई। कब लागू की है? 1835 में की है भाई, ठीक है। प्रश्न नंबर 19 देखते हैं, और बहुत ही कम समय में हमने इन प्रश्नों को कंप्लीट किया भाई। भारत में अंग्रेजी शिक्षा किस वर्ष लागू हुआ भाई? ठीक है ना, तो इसका भी सही आंसर यही रहेगा भाई, क्या रहेगा? 1835 ही रहेगा भाई, ठीक है ना। तो ऐसे भी प्रश्न पूछ सकता है और जो इससे पहले बताया उसके अकॉर्डिंग भी आपसे पूछ सकता है भाई। HSC है, अपने हिसाब से कुछ भी पूछ सकता है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय गवर्नर जनरल कौन थे भाई? जल्दी से बताएं, जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था भाई, इसमें से कौन सा सही आंसर रहेगा भाई? जल्दी से बताएं भाई, जलियांवाला जो बाग है हत्याकांड, इसमें से कौन सा सही आंसर है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा लॉर्ड चैम्सफोर्ड भाई, ठीक है ना, लॉर्ड चैम्सफोर्ड बिल्कुल राइट आंसर है, तो सी बिल्कुल सही आंसर है भाई, ठीक है। तो ये प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है ना, तो ध्यान रखना इस बात का। कई बार पूछ लेता है अल्फ्रेड नोबेल के डायनामाइट की खोज किसने की, मतलब खोज कब की गई, तो अठारह सौ सड़सठ रहेगा भाई, ठीक है ना, तो वो भी पूछ लेता है। तो ये प्रश्न भी मैं डाल दूंगा पीडीएफ में। और दोस्तों बीस प्रश्न थे, बहुत ही जल्दी हमने कंप्लीट किए हैं। और मैं फिर से बोल रहा हूँ, ऑफर है भाई आज के लिए, ज्वाइन कर ले, आपको बेनिफिट होगा भाई, आपकी नौकरी लग सकती है। वो डाटा है जो आपको दूसरे से आगे कर सकता है भाई, ठीक है ना। जो चार पांच प्रश्न ऐसे आते हैं अच्छे लेवल के, हाई लेवल के, जो आप तैयारी करके जाते हैं फिर भी गलत हो जाते हैं, वो आपके गलत नहीं होंगे भाई। और इनके साथ में ना करंट अफेयर आपको फ्री दी जाएगी भाई, बिल्कुल दो हज़ार बीस इक्कीस की। और आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद भाई।